IPL 2023 के शुरुआती मैचों में हार के बाद मुंबई इंडियंस ने जिस तरह वापसी किया है, उसे देखते हुए कई क्रिकेट विशेषज्ञ अब यह मान रहे हैं कि छठी बार मुंबई इंडियंस की टीम चैंपियन बन सकती है। जी हां, आपको बता दें कि लगभग हार चुके मैच में सूर्य कुमार यादव की तूफानी बल्लेबाजी के दम पर आरसीबी जैसी मजबूत टीम को मुंबई इंडियंस ने छह विकेट से हरा दिया है। इस जीत के साथ मुंबई इंडियंस पॉइंट्स टेबल में तीसरे नंबर पर पहुंच चुकी है। वहीं दूसरी तरफ आईपीएल इतिहास में चैंपियन बनने के लिए तरस रही आरसीबी का एक बार फिर प्लेऑफ की दौड़ से बाहर होना लगभग तय हो चुका है। हालांकि सेमीफाइनल बने इस मैच में आरसीबी की तरफ से विराट कोहली सस्ते में ही आउट हो गए। इसके बाद ग्लेन मैक्सवेल और फाफ डुप्लेसिस के अर्धशतकीय पारियों के दम पर आरसीबी ने 199 रनों का सम्मानजनक स्कोर खड़ा किया। जवाब में मुंबई इंडियंस की तरफ से back to back Ishan Kishan और फिर रोहित शर्मा के आउट होने के बाद खुद मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित के साथ साथ करोड़ों फैंस भी अब आरसीबी की जीत लगभग तय मान चुके थे। लेकिन इसके बाद मुंबई इंडियंस की तरफ से बल्लेबाजी करने आए सूर्य कुमार यादव ने अकेले ही कोहराम मचा दिया। सूर्य कुमार यादव की धुआंधार बल्लेबाजी देखकर आरसीबी के गेंदबाज मैदान में ही थर थर कांपने लगे। सूर्या ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि यूं ही नहीं उन्हें विश्व का टी ट्वेंटी क्रिकेट में नंबर एक बल्लेबाज कहा जा रहा है। कई क्रिकेट विशेषज्ञ यह मान रहे हैं कि आईपीएल के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सूर्य कुमार यादव, रोहित शर्मा और विराट कोहली के तमाम विश्व रिकॉर्ड को ध्वस्त कर सकते हैं। हालांकि IPL 2023 के शुरुआती मैचों में सूर्य कुमार यादव का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा था, लेकिन आईपीएल के दूसरे राउंड में सूर्य कुमार यादव एक अलग ही अंदाज में नजर आ रहे हैं। क्रिकेट के कई जानकार यह मान रहे हैं कि सूर्य कुमार यादव अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर एक बार फिर मुंबई इंडियंस की टीम को चैंपियन बना सकते हैं।